नमस्कार, मैं हूं arjita mishra और आप देख रहे हैं India Public Khabar. Jharkhand में आज 43 सीटों पर पहले चरण के विधानसभा चुनाव की रणभेरी बज चुकी है और उधर एक बार फिर voting के बीच एक नया हड़कंप मच गया है। jharkhand की सत्ता में फिलहाल काबिज बतौर सीएम राज्य की कमान संभाल रहे jmm के सर्वे सर्वा hemant soren ने bjp को लेकर एक ऐसा सियासी बम फोड़ा है जिसके धमाके की गूंज इस वक्त पूरे jharkhand में गूंज रही है। CM hemant soren ने सोशल मीडिया पर bjp को लेकर आरोपों की ऐसी चिंगारी छोड़ी है जिसने jharkhand में पहले से चल रही जुबानी जंग की आग को और भी ज्यादा भड़का दिया है। और इस दावे से कहीं ना कहीं bjp के साथ साथ खुद jmm से अलग होकर bjp में शामिल होकर अब अपनी ही पुरानी पार्टी के विरोध में लड़ रहे Champai सोरेन की भी बेचैनी जरूर बढ़ गई है। बीते कई हफ्तों से देश भर में चल रहे चुनावी भूचाल के बीच अब आखिरकार कई राज्यों में कई बड़े दिग्गजों की किस्मत ईवीएम में कैद होने जा रही है। चाहे आज 10 राज्यों की 31 विधानसभा सीटों और केरल के वायनाड लोकसभा क्षेत्र में हो रहे उपचुनाव की बात हो या फिर jharkhand की 43 सीटों पर हो रहे पहले चरण के विधानसभा चुनाव की, इन सभी राज्यों में बड़े-बड़े सियासी धुरंधरों की साख दांव पर लगी है। हालांकि इन सबके बीच jharkhand में एक बड़े राजनीतिक तूफान ने दस्तक दे दी है, जिसके सूत्रधार बने हैं खुद सूबे के मुखिया hemant soren, जिन्होंने bjp के खिलाफ ऐसा खुलासा किया है जिससे सोशल मीडिया से लेकर jharkhand के सियासी गलियारों में जबरदस्त गहमा-गहमी मची हुई है। और voting के बीच ही jmm और bjp एक बार फिर आमने सामने आ गई हैं। असल में jharkhand CM hemant soren ने bjp पर बड़ा और गंभीर आरोप लगाया है। CM hemant soren ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक रिपोर्ट का हवाला देते हुए bjp पर शैडो कैंपेन चलाने का आरोप लगाया। साथ ही ये दावा किया कि bjp की ओर से शैडो कैंपेन के जरिए उनकी और jharkhand की छवि को नुकसान पहुंचाने के लिए फेसबुक विज्ञापनों पर करोड़ों रुपए खर्च किए गए हैं। hemant soren ने लिखा कि पिछले 30 दिनों में jharkhand चौपाल, रांची चौपाल जैसे विभिन्न अकाउंट से 72 लाख रुपए के विज्ञापन और पेड बूस्ट किए गए हैं। इन पेजों का कंटेंट देखें तो आपको समझ में आएगा कि इनका एकमात्र उद्देश्य मेरी और राज्य की छवि को धूमिल करना, धार्मिक उन्माद फैलाना और लोगों को आपस में लड़ाना है। सीएम सोरेन ने आगे लिखा कि चुनाव आयोग में शिकायत दर्ज करने के बावजूद कोई कार्रवाई नहीं हुई। साथ ही पिचानवे हजार से ज्यादा WhatsApp ग्रुप बनाकर राज्य और राज्यवासियों की छवि को लगातार नुकसान पहुंचाया जा रहा है। तंज कसते हुए hemant soren ने आगे लिखा कि तानाशाहों के पास भले ही अरबों रुपए हो जो उन्होंने नकली वैक्सीन और दवाइयां बेचकर कमाए हैं, लेकिन इससे वो कभी वास्तविक प्रगति नहीं कर पाएंगे। तो वहीं hemant soren के इस खुलासे को लेकर सोशल मीडिया पर लोगों के कई तरह के कमेंट्स सामने आ रहे हैं। जॉन हेम्ब्रम नाम के एक यूजर लिखते हैं कि bjp चाहे कितने पैसे फेंके, किसी सोशल मीडिया अकाउंट पर कभी नहीं जीतेगी jharkhand में। jharkhand के मूल निवासी आदिवासी भाई बहन इनकी चाल को अच्छी तरह जानते हैं। वहीं राहुल कुमार लिखते हैं कि हार सामने देखकर लगता है ज्यादा ही चिंतित हैं हेमंत जी, पर क्या करेंगे, बाय बाय तो कहना पड़ेगा। भीमेंद्र प्रताप नाम के एक और यूजर ने लिखा कि किसी की भी छवि धूमिल करने के लिए bjp डिजिटल सहारा ही लेती है, जिसमें करोड़ों रुपए ये छवि धूमिल करने में लगा देते हैं। मनोज राय ने लिखा कि देखो हेमंत बाबू, बांग्लादेशी घुसपैठियों का जो मुद्दा पूरे jharkhand में छाया हुआ है, उसकी सबसे बड़ी कमी आपके लोगों में है। आपने उचित जवाब नहीं दिया, ना ही डिबेट किया। आपके मीडिया में बोलने वाले झामुमो से कोई ठोस व्यक्ति नहीं है। गौतम कुमार नाम के एक और यूजर हैं जो लिखते हैं कि jharkhand के धनबाद में लाखों लाख टन कोयला लूटा जा रहा है कोयला माफिया के द्वारा, और उस पर hemant soren चुप हैं और भ्रष्टाचार में लिप्त तो hemant soren की सरकार इस पर कोई एक्शन नहीं ले रही। कोल माइंस ब्लास्ट के कारण लोगों के घर टूट रहे हैं, सैकड़ों लोग पलायन कर चुके हैं और मुआवजा भी नहीं मिला। वैभव भारती नाम के एक यूजर ने लिखा कि आपकी छवि खराब करने की जरूरत है ही नहीं, आप खुद अपनी छवि खराब किए हैं। लूट, भ्रष्टाचार, वादा खिलाफी, नौकरी बेचना, पेपर लीक, खतियान के नाम पर 60-40 करना, स्टूडेंट्स पर लाठी चलवाना, गरीब युवा को दौड़ा कर जान लेना आदि कारणों से हर युवा नफरत करता है आपसे। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले भी CM hemant soren ने bjp पर शैडो कैंपेन के जरिए करोड़ों रुपए खर्च करके नफरत फैलाने का आरोप लगाया था। हेमंत ने Hindus for human rights India civil watch international की एक रिपोर्ट सोशल मीडिया पर शेयर की थी और लिखा था कि मैं गलत नहीं बोलता हूं जब कहता हूं कि bjp झूठ और नफरत की शोरूम है। करोड़ों रुपए खर्च करके bjp कैसे नफरत, हिंसा, सामाजिक विद्वेष और मेरे खिलाफ झूठ फैला रही है, इसके लिए ये रिपोर्ट देखनी चाहिए। गौर करने वाली बात है कि jharkhand के मुख्यमंत्री hemant soren ने लगातार bjp पर जमकर हमला किया है। हाल ही में bhartiya janta party के batenge to katenge नारे का जवाब देते हुए ramgarh में एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए सीएम सोरेन ने अपने बयान में कहा था कि bjp बटोगे तो कटोगे कहकर हिंदू मुसलमान को बांट रही है। jharkhand में ना कोई बटा है ना कटा है। jharkhand में लोग वोट से कूटेंगे इनको, ये समाज में जहर डाल रहे हैं। दूसरी तरफ चुनाव की बात की जाए तो राज्य में पहले फेज में जिन 43 सीटों पर चुनाव है उनमें जमशेदपुर पूर्व से congress के अजॉय कुमार jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास की बहू पूर्णिमा दास साहू के खिलाफ मैदान में है।
इसके अलावा जिन लोगों की किस्मत ईवीएम में बंद होगी उनमें पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा की पत्नी और bjp की गीता कोड़ा, रांची से jmm उम्मीदवार और मौजूदा राज्यसभा सांसद महुआ मांझी भी शामिल हैं। वहीं सबसे ज्यादा चर्चित हॉट सीट की बात की जाए तो jharkhand के सरायकेला विधानसभा सीट पर मुकाबला काफी दिलचस्प होने वाला है। यहां से कभी jmm की मजबूत कड़ी रहे प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Champai सोरेन मैदान में है। हालांकि इस बार उनकी पार्टी और निशान बदल गया है और वो bjp के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। Champai सोरेन का सीधा मुकाबला गणेश महली से है, जो कि अब bjp छोड़कर jmm के तीर कमान को संभाल रहे हैं। हालांकि ये पहली बार नहीं है जब ये दोनों नेता आमने सामने हैं। दोनों इससे पहले भी 2014 और 2019 के विधानसभा चुनावों में एक दूसरे के खिलाफ आमने सामने आ चुके हैं। हालांकि Champai सोरेन पहले jmm के उम्मीदवार के रूप में विजयी हुए थे, लेकिन इस बार उन्होंने bjp का दामन थाम लिया है। सरायकेला सीट पर Champai सोरेन का दबदबा माना जाता है, उन्हें कोलान टाइगर यहां से कहते हैं। यहां से Champai सोरेन ने उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ पचानवे, दो हज़ार पांच, दो हज़ार नौ, दो हज़ार चौदह और 2019 में जीत दर्ज की है। हालांकि कुछ वक्त के लिए 2000 में यहां से bjp के अनंत राम टुडू ने भी जीत दर्ज की थी। वहीं खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और bjp के कई दिग्गज नेताओं के साथ साथ jmm के साथ गठबंधन की साथ ही congress की तरफ से भी जनता से ज्यादा से ज्यादा वोट करने की अपील की गई है। पीएम नरेंद्र मोदी ने एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा कि jharkhand विधानसभा चुनाव में आज पहले दौर की voting है। सभी मतदाताओं से मेरा आग्रह है कि वो लोकतंत्र के इस उत्सव में पूरे उत्साह के साथ मतदान करें। पहले मतदान फिर जलपान। वहीं jharkhand में चुनाव प्रचार के दौरान जबरदस्त तरीके से एक्टिव रहे असम सीएम हिमंत बिस्वा सरमा और jharkhand के पूर्व सीएम और वर्तमान में bjp के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने भी जनता से ज्यादा से ज्यादा मतदान करने की अपील की। इसके अलावा congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ साथ राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी jharkhand की जनता से अधिक से अधिक voting में भाग लेने की अपील की है। बहरहाल jharkhand में मतदान सुबह सात बजे से शुरू हो चुका है, जो कि शाम पांच बजे तक चलने वाला है। पहले चरण के तहत आज 43 सीटों पर voting हो रही है, जबकि दूसरे चरण में 38 सीटों के लिए 20 नवंबर को मतदान होगा। वहीं चुनाव परिणाम 23 नवंबर को महाराष्ट्र के साथ ही घोषित किए जाएंगे। लेकिन jharkhand में मौजूदा विधानसभा का कार्यकाल 5 जनवरी 2025 को समाप्त हो रहा है। निर्वाचन आयोग के मुताबिक jharkhand विधानसभा चुनाव के पहले चरण में कुल छह सौ तिरासी उम्मीदवार मैदान में हैं। इनमें 73 महिला उम्मीदवार शामिल हैं। तो वहीं इन सबके बीच jharkhand CM hemantsoren के bjp को लेकर लगाए गए आरोपों पर अब एक बार फिर jharkhand में उठा सियासी बवंडर एक बड़ी हलचल के साथ तेजी से आगे बढ़ रहा है। ऐसे में ये तो नतीजों के बाद ही साफ होगा कि jmm को इस दाव का कितना ज्यादा फायदा मिल पाता है। फिलहाल इस पूरी रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। jharkhand विधानसभा चुनाव से जुड़ी तमाम लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहे india public khabar के साथ। हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।